आज हम बात करने जा रहे हैं कि decimal numbers को ascending Order और Descending Order में कैसे अरेंज करेंगे। लास्ट वीडियोस में हमने decimal numbers के बारे में कुछ चीज़ें देखी कि decimal numbers क्या होते हैं, उनको फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट किया जाता है और लाइक decimals, अनलाइक decimals, इन सब के बारे में हम पिछले वीडियोस में देख चुके हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे ascending Order और Descending Order कैसे करेंगे decimal numbers को। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ascending Order की। अब देखिए, हमारे पास सपोज एक नंबर है, जैसे पहला नंबर है टू, दूसरा है वन पॉइंट सेवन फाइव, तीसरा है ज़ीरो पॉइंट सेवन और फोर्थ नंबर है वन पॉइंट एट। इसे हमने ascending Order में अरेंज करना है। तो सबसे पहले हमें ये पता है ascending मीन्स छोटे से बड़ा, तो हमें इन सब नंबर्स में से ये फाइंड करना है कि सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है। स्मॉलेस्ट नंबर से ढूँढने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे बिफोर decimal numbers को। किसे करेंगे हम? बिफोर decimals. Decimal number से पहले जो नंबर्स हैं उसको चेक किया जाएगा सबसे पहले, फर्स्ट स्टेप। अब हम देखते हैं यहाँ पर हमारे पास चार नंबर्स हैं। अब जो नंबर है टू, टू में कोई भी डेसिमल नहीं है तो हम इसको मान लेते हैं कि ये टू पॉइंट ज़ीरो है। आप इसको ऐसे भी मान सकते हो या आप दो ज़ीरो भी लगा सकते हो पॉइंट के आगे, उससे कोई चेंज नहीं होगा नंबर में। दूसरा नंबर हमारे पास है वन पॉइंट सेवन फाइव, तीसरा नंबर है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सेवन, फोर्थ नंबर है हमारे पास वन पॉइंट एट। ये हमारे पास चार नंबर्स हैं। अब हमें इसको देखना है कि इसमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इन चारों में से decimal number से पहले सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है। अब देखो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है decimal number से पहले, इसका है। क्यों? क्योंकि इसमें पॉइंट से पहले ज़ीरो लिखा हुआ है, तो इसका मतलब सबसे पहले हम इस नंबर को लिखेंगे ascending Order में। अब इसके बाद बाकी जो तीन नंबर्स हैं उनको कंपेयर करेंगे। अब उसमें हम देखेंगे कि डेसिमल से पहले छोटा नंबर किसमें है। अब यहाँ पर दो नंबर्स ऐसे हैं जिनमें दोनों में सेम है, 1.75, 1.8, दोनों में डेसिमल से पहले वन लिखा है। इसका मतलब बिफोर नंबर सेम है। तो अब हमारा जो अगला स्टेप है वो क्या है, आफ्टर नंबर चेक करना। आफ्टर नंबर किसका, आफ्टर द decimal. तो सबसे पहले हमने इसमें पहला स्टेप करा, बिफोर डेसिमल चेक किया। अगर बिफोर डेसिमल से ही हमें पता लग गया तो ठीक है, अगर बिफोर डेसिमल सेम है तो हम उसके बाद अगला स्टेप देखते हैं आफ्टर decimal numbers. वो चेक करेंगे हम कि आफ्टर द डेसिमल किसका नंबर छोटा है। तो उसके लिए हम देखते हैं दोनों नंबर्स में 1.75 और दूसरा है 1.8, यहाँ पर पॉइंट भी है। अब हम देखेंगे आफ्टर the decimal, तो जो पहला नंबर है 1.75, इसमें डेसिमल के बाद 7 लिखा है और 1.8 में डेसिमल के बाद 8 लिखा है। तो दोनों में किसमें स्मॉलर है? 1.75 में। तो इसका मतलब सेकंड नंबर पे क्या आएगा? 1.75 आ जाएगा। इसके बाद कौन सा आना चाहिए? 1.8। क्यों? क्योंकि जो उसके बाद 2 नंबर रह गया लास्ट 2.0, वो सबसे बाद में आएगा क्योंकि उसमें डेसिमल के पहले वाला नंबर सबसे बड़ा है। तो 1.75 के बाद तीसरे नंबर पर आएगा 1.8 और चौथे नंबर पर आएगा हमारा 2.0। तो इस तरह से हमने अपना सीक्वेंस फाइंड आउट कर लिया कि सबसे पहले क्या आएगा, उसके बाद क्या आएगा। तो अब हम अपने नंबर को कैसे अरेंज करेंगे देखते हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? 0.7, इसके बाद 1.75, फिर 1.8 और लास्ट में हम लिखेंगे 2। This is our answer. तो ये हमने देखा ascending Order कैसे किया जाता है। तो बिफोर the decimal number पहले वो कंपेयर करेंगे। अगर before the decimal number same है फिर हम after the decimal number compare करेंगे कि किसका दोनों में से छोटा है। उस तरह से हम अपना क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। अगर आफ्टर the decimal number भी दोनों में सेम होता तो फिर हम उस नंबर के नेक्स्ट नंबर जो है उसको कंपेयर करते, फिर हम देखते कि कौन सा नंबर सबसे छोटा है। तो चलिए एक और क्वेश्चन इसका देख लेते हैं ascending Order का। इससे हमें क्वेश्चन थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। सपोज हमारे पास एक क्वेश्चन है 3.685, दूसरा नंबर है 2.18, तीसरा नंबर है हमारे पास 5.66, चौथा नंबर है हमारे पास 3.61। सपोज ये हमारे पास चार नंबर्स हैं। अब हमें इसको अरेंज करना है ascending Order में। तो हमारा स्टेप क्या है? बिफोर the number compare करना। अब हम देखते हैं कि बिफोर the decimal number किसका सबसे छोटा है। अब यहाँ पर देखिए बिफोर the decimal number में सबसे छोटा नंबर कौन सा है? ये वाला है 2.18। तो सबसे पहले क्या आएगा? 2.18।
क्योंकि इसमें पॉइंट से पहले टू है। तो हमारा ये तो हमने लिख लिया। अब हमारे पास कौन से नंबर्स रह गए? Three point six eight five, three point six one. अब हमने इन दोनों को कंपेयर करना है। अब इन दोनों को हम देखते हैं बिफोर the numbers, क्योंकि जो ये वाला नंबर है फोर्थ, वो है फाइव पॉइंट, तो ये सबसे लास्ट में आएगा, हमें पता है फाइव सबसे बड़ा है। अब three point six eight five और थ्री पॉइंट सिक्स वन, इन दोनों में से देखते हैं कि कौन सा नंबर आना चाहिए। अब बिफोर the number check करते हैं। Three point six eight five में देखिए बिफोर the number है थ्री, उधर थ्री पॉइंट सिक्स वन, इसमें भी बिफोर वाला नंबर है थ्री, तो दोनों सेम है, तो हम आफ्टर the number compare करेंगे। थ्री पॉइंट सिक्स एट फाइव में देखिए सिक्स है, थ्री पॉइंट सिक्स वन इसमें भी सिक्स है, दोनों सेम है, तो हम अब इसके नेक्स्ट वाला नंबर कंपेयर करेंगे। थ्री पॉइंट सिक्स एट फाइव में सिक्स के बाद कौन सा नंबर है? एट, और इधर कौन सा है सिक्स के बाद? वन। तो यहाँ से हमें पता चल गया कि टू पॉइंट वन एट के बाद कौन सा आना चाहिए, इन दोनों में से जो छोटा है, क्योंकि हम ascending में लिख रहे हैं तो छोटे से बड़े की तरफ। तो हमारे पास अगला नंबर क्या आना चाहिए? थ्री पॉइंट सिक्स वन। इसके बाद हमें पता लग गया ये आ चुका है। अब हमने किसको लिखना है? Three point six eight five, तो three point six eight five हो जाएगा और लास्ट में हमारे पास आ जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स सिक्स। तो ये हमने ascending Order में इस तरह से अरेंज कर लिया। तो बहुत ही सिंपल है, बस हमें इसके स्टेप्स फॉलो करने हैं। सिमिलरली हम Descending Order में भी सेम स्टेप्स रखेंगे। उसमें भी हमने क्या करना है, सबसे बड़ा नंबर पहले फाइंड आउट करना है। तो सबसे बड़ा नंबर कैसे फाइंड आउट किया जाएगा? बिफोर the decimal number को कंपेयर करके। जैसे एक क्वेश्चन देखते हैं, सपोज हमारे पास एक क्वेश्चन है थ्री पॉइंट सेवन वन, दूसरा नंबर है थ्री पॉइंट सेवन, तीसरा नंबर है फोर पॉइंट टू, चौथा नंबर है three point nine one two. Suppose हमारे पास ये नंबर्स हैं चार, हमें इसको Descending Order में कंपेयर करना है। तो अब हम देखते हैं कि सबसे बड़ा कौन सा है। तो बिफोर the number compare करते हैं। यहाँ पर देखिए बिफोर the number में किसका नंबर सबसे बड़ा है? फोर पॉइंट टू का नंबर सबसे बड़ा है, ये वाला। तो हम सबसे पहले किसको लिखेंगे? फोर पॉइंट टू। तो हमारा फोर पॉइंट टू आ गया सबसे पहले। अब हमने देखना है कि बाकी के जो थ्री नंबर्स हैं इनमें से सबसे बड़ा कौन सा है। तो इन सब में पॉइंट से पहले कौन सा नंबर है? थ्री। ये three point seven one, three point seven, three point nine one two, तो सभी में थ्री है। अब हम इसके बाद के नंबर चेक करेंगे।
पॉइंट के बाद दो में सेवन है और एक में नाइन है, तो कौन सा आएगा? जिसमें नाइन है, क्योंकि वो बड़ा हो गया, तो three point nine one two. इसके बाद अब हमारे पास दो नंबर रह गए, three point seven one, three point seven. अब हम फिर से इन दोनों को कंपेयर करेंगे, तो इन दोनों में से कौन सा आना चाहिए? देखिए दोनों में फिर से थ्री है पॉइंट से पहले, पॉइंट के बाद दोनों में सेवन है। अब उसके बाद देखते हैं, अब उसके बाद पहला नंबर जो है इसमें पॉइंट के बाद है वन और जो दूसरा है उसमें पॉइंट के सेवन के बाद कुछ नहीं है, तो इसका मतलब कुछ नहीं है तो हम उसको ज़ीरो एज्यूम कर लेंगे। तो अब हम कंपेयर करेंगे, एक तरफ वन है एक तरफ ज़ीरो है, तो कौन सा आना चाहिए? जिसमें वन है, तो three point seven one. Last में कौन सा आ जाएगा? थ्री पॉइंट सेवन। तो इस तरह से हमने अपना आंसर Descending Order में अरेंज कर लिया। तो दोनों के मेथड सेम है, बस ascending में छोटे से बड़ा करना है और डिसेंडिंग में बड़े से छोटा करना है। Thank you.